आप देख सकते हैं दोस्तों है हापर छत्का और बालकनी का सेड़ी का काम कमप्लेट होताने के बाद में सबी बल्लीयों को एक दूसरे के साथ तार से हम बांद रहे हैं क्यों किया हुआ हुआ है ये तीसरा सलया है दोस्तों और यसकी है लाइक मकान मालिक ने 6 इंच कम करवा रहा है और हमारे पास बल्लिया जो है सभी एक माप की रहती है और हमें इसे काटना भी नहीं है क्योंकि नीचे का जब स्याप हम ठोकेंगे तो यही बल्ली छोटी पड़ जाएगी इसलिए इसे क्रॉस लगा दिया है और सेंट्रिंग तार से सभी एक दूसरे से बांध रहे ह आदा पलोट इनका खली पड़ा है बाद में बनाने वाले है और आदा पलोट में ही इन्होंने काम चालू किया है ग्राउन फ्लॉर फर्स फ्लॉर और सेकंड फ्लॉर का एक काम चालू है बाकि यह जब बाद में बनाएंगे तो यह बालकनी तोड़के और आगे दूसरा च इसलिए अभी ये बालकनी हम लेवल में ठोक रहे हैं हमारे यहाँ पर इसे बालकनी भी कहते हैं कोई-गोई छज्जा भी कहते हैं और टेक्निकली बाशा में इसे क्यांटी लेवर भी कहा जाता है और ये जो सीड़ी आपको दिख रही है ये मकान के एकदम बिच ओ बिच आ जाती है क्योंकि आगे दो रूम है सीड़ी के और सीड़ी के ये साइट में भी दो रूम इनके जब बाद में बनाएंगे तो दो रूम बन जाएंगे आज का ये विडियो बहुत छोटा है दोस्तों पसंद आए तो लाइक कमेंट जरूर कर देना इस सीड़ी का सेंट्रिंग हमने कैसे किया है वो वीडियो का लिंक भी डिस्क्रेप्शन में दे दूंगा आप उसे भी देख के लाइक कमेंट जरूर कर देना प्रफेको जो जो टेखंसे करतो कें क्र nacionalism थरादान क्वाराद आًप कि नरा missile नरा शूम श 18만 कर दो क्वार इंद स्क्राण हुआ रता потребarti ते नरा भूर ते हुआँ लोग आ उड़ार दोरा झाल यजे ऊज उड़गे जड़ाईब आगार जड़ी क्यार है यजे बड़ी कर दोरादी हाई प्रहाई जए वह प्र एफ़ा है वह ले भींड़ी है हम जब बहादे हैं जुट करें लोग दो कर्दों और 59ड कर्दों करे थे भ ह tô आब मांगे लुप बस्टार जो पंदा हुए थर है सम्कूप को सन साधन करें आदें तो तो भे टų ब Bay यह मैं आपपन काया था पिंग उली हो लाग अ कि इसाई हुआ है एक लो यह बादे उड़ने को जूए पसना कि आपटोग जो यापन गज़ टो लो नगगा